नमस्कार एजुकेसन इंडिया पर आपका एक बार फिर से सवागत है अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं UPSC Prelims के Admit Card के बारे में इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस परकार से आपको UPSC Prelims का Admit Card डाउनलोड करना है पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी इसलिए आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखेगा लेकिन अश्तरपाले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है आप इस वीडियो को like और share करते और साथ ही ऐसे वीडियोस देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को भी सब्सक्राइब करके बैल आइकन को दबा दे अब आईए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि किस प्रकार से आपको UPSC Prelims का Admit Card डाउनलोड करना है तो आपको बताते है Admit Card डाउनलोड करने के लिए आपको Google Chrome या अन्हे कोई भी ब्राजर ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है एजूकेसिनिंडियालाईउ.com आपको क्या सर्च करना है तो आपको सर्च करना है एजूकेसिनिंडियालाईू.com Google में यह सर्च करते हैं आपके सामने कुछ इस परकार से एक पेज आएगा यहाँ पर सबसे उपर वाले website को open कर लेना है website कुछ इस परकार से आपके सामने open हो जाएगी यहाँ पर जैसे आप थोड़ सा नीचा आएंगे तो देख पाएंगे UPSC Admit Card 2023 आपको इस लिंक पर क्लिक करना है और इस पोस्ट को open कर लेना है पोस्ट आपके सामने कुछ इस परकार से open हो जाएगी यहाँ पर जब आप नीचे के और स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पाएंगे UPSC Admit Card 2023 डारेक्ट लिंक आपको क्या करना है आपको इस डारेक्ट लिंक पर क्लिक करना है अब आपके सामने कुछ इस परकार से एक page open होगा यहाँ पर आपको by registration ID पर क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी registration ID फिल करनी है और यहाँ से अपनी date of birth को select कर लेना है जो भी आपकी date of birth है उस date of birth को यहाँ से आप select कर लेंगे उसके बाद नीचे आएंगे और यह capture code as it is इस box में fill करेंगे और फिर आप submit पर क्लिक करेंगे submit पर क्लिक करते ही कुछ इस परकार से UPSC prelims का admit card आपके phone या computer में download हो जाएगा यह थी पूरी जानकारी UPSC के admit card को लेकर वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो का प्लाइक को और से रवस्य करेगा और साथ ही ऐसे वीडियोस देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को भी subscribe करके bell icon को दबा दीजेगा मिलते हैं आप सकले वीडियो में किसी ने जानकारी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद